So what is up guys, welcome to the channel. मेरा नाम है Shivam and let's have a look at कि wazirx vs Binance यहाँ पे सिचुएशन क्या चल रहा है। एक्चुअली ये जो सिचुएशन है गाइस, ये wazirx vs Binance नहीं है। मेनली यहाँ पे ईडी यानी कि एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट जिनकी हम बात करें, जो फाइनेंशियल स्कैम्स के ऊपर ध्यान रखते हैं, वो यहाँ पे WazirX को इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं। यहाँ पे ईडी वालों ने एक प्रेस रिलीज दिया है पूरा का पूरा अराउंड WazirX। तो उन्होंने बताया कि WazirX के बैंक बैलेंसेस जो कि अबाउट 65 करोड़ रुपीज़ है, यानी कि 64.67 करोड़ रुपीज़ है, उसको यहाँ पे बंद किया गया है। ना ईडी जो है ये मनी लॉन्ड्रिंग इन्वेस्टिगेशन कर रहा है बहुत सारे एनबीएफसी कंपनीज, यानी कि फेक कुछ लोन ऐप्स थे उनके अगेंस्ट ED इन्वेस्टिगेशन कर रहा है। एंड ऐसा लग रहा है, यहाँ पे पता लगा है कि मैक्सिमम अमाउंट जो फंड्स हैं वो WazirX की तरफ डाइवर्ट किए गए और वहाँ से फिर क्रिप्टो खरीद कर अननोन फॉरेन वॉलेट्स पे भेजे गए हैं। नाउ इन्वेस्टिगेशन के दौरान यहाँ पे पता लगा है ज़ैनमाई लैब्स जो कि WazirX क्रिप्टो एक्सचेंज को ओन करती है, उन्होंने एक वेब ऑफ अग्रीमेंट्स बनाए हैं क्राउडफायर के साथ, बाइनेंस के साथ, जेटाई के साथ, to obscure the ownership of crypto exchange, यानी कि अपनी ओनरशिप यहाँ पे कम करने के लिए। अर्लियर उनका जो मैनेजिंग डायरेक्टर हैं, जो मिस्टर निश्चल शेट्टी हैं, उन्होंने क्लेम किया था कि WazirX एक इंडियन एक्सचेंज है जो क्रिप्टो टू क्रिप्टो और आईएनआर क्रिप्टो ट्रांजैक्शंस ही दिखता है और आईपी प्रेफरेंशियल अग्रीमेंट है बाइनेंस के साथ। पर अब ज़ैनमाई क्लेम कर रहे हैं कि वो सिर्फ आईएनआर क्रिप्टो देखते हैं और बाकी के जो हैं वो बाइनेंस के द्वारा किए जाते हैं। तो WazirX एक क्लाउड बेस्ड सॉफ्टवेयर है, यानी कि AWS Amazon web services की यहाँ पे बात की जा रही है। सारे के सारे जो एम्प्लॉयीज़ हैं वो घर से काम करते हैं, इस तरह की कुछ चीज़ें यहाँ पे बताई गई हैं। एंड जुलाई 2020 के पहले यहाँ पे बताया गया कि उन्होंने बैंक अकाउंट भी यहाँ पे नोट नहीं किए थे यूज़र्स के, राइट। सो काफ़ी सारी चीज़ें यहाँ पर उन्होंने शेयर की हैं। ये क्रिप्टो इंडिया Twitter पे आईडी भाई ने जो है यहाँ पे शेयर किया है, तो ये आप पढ़ सकते हो। बट ये आप ये ईडी के ऑफिशियल Twitter पे जाकर भी आप यहाँ तक पहुँच सकते हो। बट ये सारे फंडे के पहले यहाँ पे क्या हुआ, ये सारे फंडे के पहले काफ़ी तरफ से नेगेटिव न्यूज़ निकल कर आई कि बाइनेंस ओन्ड WazirX को ये हो गया है, बाइनेंस ओन्ड WazirX को वो हो गया है। तो सीजी जो कि बाइनेंस के सीईओ है, उन्होंने यहाँ पे एक क्लैरिफिकेशन निकाली। उन्होंने यहाँ बोला, गाइज अभी यहाँ खपला शुरू होता है क्योंकि हम सब लोगों के दिमाग में तो यही है कि बाइनेंस ओन करता है WazirX को। हर तरफ जब भी कोई न्यूज़ पब्लिश हुई है या इस तरह का कुछ हुआ है, हमेशा बाइनेंस ओन्ड आया है, कभी किसी ने यहाँ पे हरकत की नहीं। एंड इसी के पैरेलल में अगर मैं बात करूँ आपको एक सेकंड में मैं वो भी दिखाता हूँ। सीजी ने खुद हालांकि ये बोला है कि Binance owned WazirX exchange does this, right. CZ ने खुद यहाँ ये पहले बोला है। यहाँ आप नोटिस करें, सीजी ने ट्वीट किया था Binance owned WazirX Indian crypto exchange जो है वो 200 मिलियन क्रॉस किया डेली ट्रेडिंग वॉल्यूम में और आइज 1 बिलियन, यानी कि द फाइनेंशियल एक्सप्रेस के साथ। नाउ आई अग्री सीजी को सारी चीज़ें नहीं पता होती, बट सीजी ने ये ट्वीट यहाँ पे पहले किया है। आज सीजी बाइनेंस का जो ओनर है वो बोलते हैं कि बाइनेंस किसी भी तरह की इक्विटी ज़नमाई लैब्स, यानी कि ज़नमाई लैब्स वो एंटिटी है जो वज़ीरएक्स को ओन करती है, उसमें कोई भी इक्विटी होल्ड नहीं करती। पूरा का पूरा ऑपरेशन, पूरा वज़ीरएक्स कैसे चलेगा वो ओरिजिनल फाउंडर्स ने यहाँ पे एस्टेब्लिश कर रखा है। नवंबर 21, 2019 को बाइनेंस ने एक ब्लॉग पोस्ट पब्लिश किया था कि इन्होंने वज़ीरएक्स एक्वायर किया है। ये ट्रांजैक्शन कभी भी पूरी हुई नहीं। बाइनेंस ने आज तक ज़िंदगी में कभी किसी भी पॉइंट पे एक भी शेयर ज़नमाई लैब्स का ओन नहीं किया है, जो कि एक एंटिटी है जो वज़ीरएक्स को ऑपरेट करती है। उन्होंने फिर बोला कि बाइनेंस सिर्फ वॉलेट सर्विसेज दे रहा है वज़ीरएक्स को एज अ टेक सोल्यूशन, यानी कि जस्ट एक सिंपल टेक पार्टनरशिप है। अब यहाँ पे सीजी अपने हाथ धो रहे हैं या क्या चल रहा है ये अभी तक गारंटी से किसी को पता नहीं है। There is also integration using off chain transaction to save on network fee, यानी कि जो बाइनेंस का एपीआई आपको इंटीग्रेट होता दिखता है ना, वज़ीरएक्स टू बाइनेंस फ्री होता था वो। तो वज़ीरएक्स रिस्पॉन्सिबल है सारे एस्पेक्ट्स में जो कि वज़ीरएक्स एक्सचेंज से रिलेटेड है, जिसमें user sign up, KYC, trading, withdrawal, ये सारी चीज़ें आती है। बाइनेंस का कोई लेना देना नहीं। एंड आपको पता हो हम हर जगह जब बात करते हैं हम तो यही बात करते हैं यार, हमारे दिमाग में तो यही है, right. Recent allegations about operation of WazirX कैसे किया गया है, ये बाइनेंस के लिए एक डीप कंसर्न है। बाइनेंस जो है सब पुलिस वालों के साथ कम यहाँ पे काम करता है और ईडी के साथ काम करने में बाइनेंस को खुशी होगी। अ, अब ये सीजी हाथ धो रहे हैं एंड अपनी किताबें क्लीन रख रहे हैं या नहीं, पॉइंट इज अगर WazirX was owned by Binance, WazirX owned by Binance बोल रहा हूँ, इक्विटी अगर बाइनेंस की, रादर इक्विटी वज़ीरएक्स की अगर बाइनेंस ओन करता होता तो ये वो बोलते नहीं एट एनी पॉइंट। सो एक बात इसमें सच है कि बाइनेंस मोस्ट 99.9% सच है अब कि बाइनेंस वज़ीरएक्स का शेयर होल्ड नहीं करता है। इसके रिस्पॉन्स में निश्चल ने दो तीन चीज़ें बोली। निश्चल जो कि यहाँ वज़ीरएक्स के लीडर फाउंडर है, उन्होंने बोला कि वज़ीरएक्स एक्चुअली एक्वायर किया गया है बाइनेंस के द्वारा। ये वो सीजी के ट्वीट के बाद आया है। ज़ेनमाई लैब्स इंडिया ओन्ड एंटिटी है जो वो और उनके को फाउंडर होल्ड करते हैं। ज़ेनमाई लैब्स के पास लाइसेंस है आईएनआर क्रिप्टो पेयर चलाने का। बाइनेंस जो है क्रिप्टो टू क्रिप्टो पेयर सारे के सारे और विड्रॉल्स वगैरह सारे बाइनेंस करता है। सीजी बोल रहे हैं नहीं करता, निश्चल बोल रहा करता है, राइट।
इसके अलावा उन्होंने बोला कि आप चेक कर सकते हैं टर्म्स ऑफ सर्विस में WazirX के, बट उन्होंने एक चीज़ बोली, बाइनेंस WazirX का डोमेन नेम ओन करता है। बट मैं आप लोगों को एक चीज़ बता दूं, डोमेन नेम ओन करने का मतलब ये नहीं होता कि बाइनेंस इक्विटी ओन करता है जिसकी बात कर रहे हैं CZ. Equity is share in that company. Binance के पास रूट एक्सेस है AWS सर्वर्स का, यानी कि बाइनेंस जो, जो WazirX के पूरे के पूरे सर्वर हैं, बाइनेंस जब मन करे उसको बंद कर सकता है। बट इसका भी मतलब ये नहीं होता कि इक्विटी, यहाँ पे निश्चल ने बड़े स्मार्टली ये चीज़ बोली नहीं है कि Binance owns equity, so that means यहाँ पे मोर मोस्ट प्रोबेबली CZ जो है वो सच बोल रहे हैं। एंड यहाँ पे जो मार्केटिंग की गई है WazirX एक्सचेंज की, वो बहुत ही गलत तरीके से की गई है। बाइनेंस के पास सारे क्रिप्टो एसेट हैं, बाइनेंस के पास सारे क्रिप्टो प्रॉफिट जाते हैं। डोंट कंफ्यूज ज़नमाई और WazirX। हम्म, आधा आधा हवा में करके यहाँ पे छोड़ दिया गया है। सो, जिस तरह से मार्केटिंग की गई है ये उसी तरह से यहाँ पे आधा आधा करके छोड़ दिया गया है। अब हम इसकी तरफ ध्यान दे पा रहे हैं और बोल पा रहे हैं ये आधा आधा है। आज के पहले अगर ये आया होता कभी इस तरह का कुछ ट्वीट, तो हम लोग बोलते हैं हाँ चलो ठीक है, हाँ मतलब बाइनेंस ही ओन करता है WazirX। और आज we know what is going on, right, गड़बड़ चल रही है कुछ। तो इसके भी रिस्पॉन्स में फिर अभी CZ ने कुछ घंटा पहले आया है, उन्होंने बोला कि सैड कि ये Twitter पे डिबेट किया जा रहा है। बाइनेंस जो है WazirX के लिए वॉलेट सर्विसेज प्रोवाइड करता है, WazirX डोमेन जो है वो बाइनेंस के कंट्रोल में है, तो उन्होंने अग्री किया है ये चीज़ों को। उन्होंने बोला हम WazirX को बंद कर सकते हैं बट हम नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि ये यूज़र्स को दुख पहुंचाएगा, यूज़र्स को प्रॉब्लम होगा। Binance does not have control on operations including user sign up, KYC, trading, initiating withdrawals as stated earlier. Nischal बोल रहे हैं ये ऐसा है, CZ बोल रहा है नहीं है। WazirX का फाउंडिंग टीम कंट्रोल करता है ये सारा, ये कभी भी ट्रांसफ़र नहीं हुआ डिस्पाइट देयर रिक्वेस्ट। ये डील कभी क्लोज हुई नहीं, आज तक कोई शेयर ट्रांसफ़र नहीं हुए हैं। WazirX की फाउंडिंग टीम यानी कि निश्चल एंड अदर्स, उन्होंने कंट्रोल मेंटेन कर रखा है of the operations of the platform. Binance को कभी भी डेटा या यूजर्स का कंट्रोल, KYC वगैरह नहीं दिया गया है। उन्होंने बोला कि हम ED के साथ काम करने में खुशी होगी टू फिक्स दीज इश्यूज। अब निश्चल ने इसको रिस्पॉन्स दिया एक और, उन्होंने बोला कि पब्लिकली इसको रिस्पॉन्स करते हैं, so transparency wins. In this tweet यहाँ पे आप बोल रहे हो कि यूज़र कंट्रोल, साइनअप्स का, KYC का, ये सब आपको चाहिए, बट दैट पार्ट, वो पार्ट जो है ज़ैनमाई इंडिया चलाता है। अब निश्चल यहाँ पे कुछ और बोल रहे हैं, यहाँ निश्चल बोल रहे हैं कि जो बाय ये, ये लोग चलाते हैं, यहाँ बोल रहे हैं कि ओके जन, देखा मैं ये ये कह रहा हूँ, अभी सीजी अगर ट्वीट ना डालता तो ये क्लैरिफिकेशन ना आती। तो ये ये क्या तरीका है चलाने का, ये दिस इज़ वेरी सरप्राइजिंग कि सैनमा इंडिया के through a license by Binance. Are you open to closing the deal by acquiring Zanma India then? What is this going on? ये क्या ये क्या तरीका है, right? This is this is very strange and ये बहुत ही ज़्यादा कंसर्निंग है तरीका चलाने का। एंड uh, ये <laughs> इस तरह की रिस्पॉन्स। तो नाउ यहाँ पे क्या करना चाहिए, अभी क्या करना चाहिए, WazirX से फंड्स निकालने चाहिए नहीं निकालने चाहिए? देखो सेफ रहना बेटर है मेरे हिसाब से। मैं बहुत दो महीने पहले जब से सेल्सियस का नाटक हुआ है तब से बोलता आ रहा हूँ गाइस प्लीज़ सेंट्रलाइज्ड एक्सचेंजेस, कभी किसने प्रमोशन किया नहीं किया, वॉल्ट का जैसे इशू हुआ उसमें वॉल्ट मेरे मेरे यहाँ पे भी वीडियो स्पॉन्सर किए हैं वॉल्ट ने, बहुत सारे चैनल्स पे वीडियो स्पॉन्सर किए हैं, तो हम लोगों ने उस टाइम पे हमारी तरफ से पूरा रिसर्च करके प्रमोशन कर दिया, right. And of course while declaring so कि इट इज़ अ प्रमोशन, हमारे खुद के पैसे अटके, बट पिछले दो महीने से ऊपर हो गया, जून एक्चुअली जून के पहले से मैं शेयर करता रहा हूँ कि गाइस प्लीज़ सेंट्रलाइज एक्सचेंजेस से थोड़ा सा बच के रहें, राइट। तो यहाँ पे थोड़ा ध्यान से रहें। अभी यूज़र फंड्स ब्लॉक हुए हैं या नहीं हुए हैं, ईडी ने किए हैं या नहीं किए, ये मुझे मालूम नहीं है। मुझे आप में से किसी लोगों का नॉर्मली देखो आप ही में से लोग जो है पिंग कर देते हैं कि भाई ये नहीं चल रहा या ये नहीं चल रहा, तो अभी तक तो किसी का आया नहीं है कि WazirX विड्रॉल्स नहीं चल रहे। तो अगर चल रहे हैं तो I think it is a good thing, अगर आप कर सकते हैं मूव। अब सीजी का क्या कहना है, सीजी का कहना है कि अगर आपके फंड्स WazirX पे हैं आप उसको सिंपली बाइनेंस पे मूव कर लो, बात ख़त्म। हम WazirX वॉलेट्स को टेक लेवल पे डिसेबल कर सकते हैं पर हम करेंगे नहीं, और जितने भी डिबेट हम कर रहे हैं हम यूज़र्स को कभी भी हर्ट नहीं करेंगे, राइट। बट ये पॉइंट इंटरेस्टिंग है कि आप अपने फंड्स को ट्रांसफ़र कर लो, बाइनेंस पे करो या वो बात अलग है। बाइनेंस हालांकि इज़ अ जायंट, राइट। तो बाइनेंस अगर ख़त्म हो गया, कुछ लोग पूछते हैं कि भाई बाइनेंस भी खतरे में है क्या, मैं बोलता हूँ अगर बाइनेंस ख़त्म हो गया तो दुनिया ख़त्म हो जाएगी। <laughs> क्रिप्टो की बात कर रहा हूँ, क्रिप्टो की दुनिया ख़त्म हो जाएगी। तो Binance is a big one again, but centralise exchange है, तो उस चीज़ का ध्यान रखें, आपके फंड्स कभी भी लॉक किए जा सकते हैं। तो wallets are a great place यहाँ पे। ये जो भी नाटक अभी चल रहा है, अब ये नाटक के ऊपर जो भी अपडेट आता है मैं आपके साथ शेयर ज़रूर कर दूंगा। बट अगर आप वैसे देखो तो निश्चल और ये सब लोग टेक्निकली देखा जाए तो ऐसा नज़र आता है कि WazirX से तो बाहर ही निकल चुके हैं, शार्डियम एंड ये सारी चीज़ों के ऊपर ही मेनली बात होती है। तो we will have to see how the situation evolves. ADY भाई का भी देख लेते हैं अगर कोई रिसेंट कुछ अपडेट इस पर आया है या तो उन्होंने सीजी वाले ट्वीट को ही जो है यहाँ पे दोबारा शेयर किया है। बट यहाँ पे ये देखो मस्त एक चीज़ शेयर की गई है कि CEO of Binance WazirX responsible है वगैरह वगैरह वगैरह।
सीईओ ऑफ WazirX बोलता है कि बाइनेंस ओन करता है। तो यहाँ उन्होंने एक बहुत क्लियर कट बताया कि दोनों आपस में कुछ उल्टा उल्टा बोल रहे हैं। सच क्या है अभी ये यूज़र्स को पता नहीं है, फंसेगा कौन इसमें फालतू में, हम लोग users. This is very strange and and ridiculous way in my opinion, but yeah so this is the current situation. जो भी मा, माजरा चल रहा है, काफ़ी सारे लोग पूछ रहे थे कि चल क्या रहा है एग्जैक्टली, क्या कर सकते हैं क्या नहीं कर सकते, राइट। इसमें WazirX वगैरह ट्रेंडिंग है Twitter पे, ऑफ कोर्स ये सारा ED रेड्स की बात है यहाँ पे, आ, और न्यूज़ वालों की बात है। तो we will have to see कि ये कैसे इवॉल्व होता है, क्योंकि यहाँ पे इम्पॉर्टेंट चीज़ें एक और है आ, कि ED ने जो ये फ्रीज़ किए हैं वो NBFC यानी कि फेक स्कैम लोन ऐप्स वाले माजरे में किए हैं। तो we have to see how this actually affects WazirX। उन्होंने WazirX यूज़ करके फंड्स बाहर भेजे हैं। माइट मीन कि WazirX की टीम में से कोई किसी को पता थी बात, माइट मीन कि किसी को नहीं पता थी, इसीलिए फ्रीज़ किए गए हैं कि जब तक वो कार्यवाही हो, जब तक वो इन्वेस्टिगेशन हो, लोग भागे ना बेसिकली, राइट। सो जो भी अपडेट होगा गाइज आपके साथ शेयर कर दूंगा। I hope आपने लाइक बटन ऑलरेडी अब तक दबा दिया है, अगर नहीं तो प्लीज़ लाइक कर दें वीडियो को एंड चैनल पे जो है सब्सक्राइब करके बने रहें। आपके लिए मैं रेगुलर अपडेट्स जो है इस टॉपिक पे और बाकी के क्रिप्टो टॉपिक्स पे लाता रहूँगा चैनल पे। This is Shivam signing off guys, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।